दोस्तो हमने अपने पिछली वीडियो में ब्रह्मान की दुनिया को एक्स्प्लोर करने के बारे में जाना था जिसमें हमने प्रित्वी से अंद्रिक्ष में सफर करते हुए सौर मंडल के सभी ग्रहों को करीबी से देखा था और सभी ग्रहों के नीचर के बारे में जाना था और सफर करते हुए हम सौर मंडल के आखरी ग्रह नेप्चुन तक पहुच गए थे लेकिन ये ब्रह्मान बहुत ही विशाल है और अभी तक हमने ब्रह्मान के सफर का 5% भी कवर नहीं किया है और आज की वीडियो में हम जर्नी को कंटिन्यू करते हुए आगे बढ़ेंगे और चलेंगे ब्रह्मान की दुनिया के आखरी छोड़त जहां हम जानेंगे करोडो, गैलेक्सी, ब्लैक पोल, एक्सो प्लैनेट और ब्रह्मान की सबसे पुरानी गैलेक्सी को भी तो मेरा नामे गौरफ चले शुरू करते ब्रह्मान डिवी के आज के इस नई एपिसोड को दोस्तों हम अपनी जर्नी को नेप्चून से होते हुए आगे बढ़ते हैं अब हमारे सामने आती है क्वीपर बेल्ड जो एस्टरोइट बेल्ड के जैसी ही दिखाई देती है लेकिन यहां मौजूद एस्टरोइट की संख्या बहुत ही जादा है और यह सभी चट्टाने बर्व की मोटी लेर से धकी हुई है जो निरंदर सूरज का चक्कर लगा रहे है और इनी में छुपा है प्लूटो जो एक समय में हमारे सौर मंडल का ही हिस्सा था जो अपने और्बेट पात को साफ ना रखने के कारण ग्रह की श्रेनी से भार हो गया था अगर हम प्लूटो को एक करीब जाएं तो हमें यह दिल की शेप का समंद्र दिखाई देगा जो देखने में काफी जादा खूबसूरत दिखाई देता है सफर को आगे बढ़ाते हैं अब हम सौर मंडल के अंद तक पहुँच चुके हैं जहां हमें दिखाई देते हैं कई सारे कॉमेट्स यानि धूम के दूँ जिस तरह एस्टरोइट बैल्ट और कुईपर बैल्ट है वैसे ही सौर मंडल के अंद में कॉमेट्स मौजूद हैं जो कई हजारों की तादात में सूरज को और्बिट कर रहे हैं अगर आप लगी रहे तो आपको फेमस हेलीस कॉमेट्स भी देखने को मिल सकता है जो हर 75 साल बात प्रिप्फी से होकर गुजरता है कॉमेट्स को पार करते हुए हमें आगे दिखाई देंगे मानव इत्यास में बनाए गए अब तक के सबसे अनोगे स्पेस प्रोग वॉयजर वन और वॉयजर टू जो करीब 45 सालों से अंतरिक्ष में सफर कर रहे हैं और आज वे दोनों इंटरस्टेलर स्पेस में एंटर कर चुके हैं वॉयजर वन और वॉयजर टू की उपर मैंने अल्रेडी डिटेल वीडियो बनाई हुई है आप उपर आई बटन पर जागर वो वीडियो देख सकते हैं अब हम इतने आगे आचुके हैं कि हमारा सौर मंडल लगबक खतम हो चुका है यहां सूरज की रोशनी भी बहुत ही कम हो चुकी है और सूरज की ग्रैविटी भी कमजोर हो चुकी है ऐसा लग रहा है मानो हम अपने घर से बहुत ही जादा दूर एक अंजान जगे आ गए हैं लेकिन हमें अपना सफर जारी रखना है सफर में आगे अब हम ऐसी जगे आ गए हैं जहां दूर दूर तक हमें कुछ भी दिखाई नहीं देगा क्योंकि अब हम एंटर कर चुके हैं इंटरस्टेलर स्पेस में और हमें अब अपने स्पेसक्राफ की स्पीड को लाइट की स्पीड के जितना करना पड़ेगा अगर आप Interstellar Space के बारे में नहीं जानते तो दोस्तों एक तारे से दूसरे तारे के बीच की में जितना खाली स्पेस होता है उसे हम Interstellar Space कहते हैं इस बीच हमें बिल्कुल ही खाली स्पेस नजर आएगा जो काफी जादा डार और गहरे अंदेरों से गिरा हुआ है यहां सूरज की रोशनी को भी पॉचने में कई सालों का समय लग जाता है इसलिए हमें पृत्वी से दूर के तारे एक डॉट के जैसे नजर आते हैं लेकिन यहां भी सूरज की ग्रैविटी का असर मैसूस होता है जहां हमें चोटे-चोटे कॉमेट्स की लियर दिखाई देती है जो एक बहुती बड़े बादल जैसे दिखाई देती है जिसे हम कहते हैं ओट क्लाउड यहां से आगे बढ़ने पर हमें एक ऐसी जगह पहुच चुके हैं जहां हमें नेकेड आई से कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा दूर दूर तक बस अंधेरा अगर हमें दूर दूर की चीज़े देखनी है तो हमें जरूरत पढ़ेगे इंफ्रारेट विजन की जिससे हमे देखने पर ब्रह्मान कुछ इस तरह दिखाई देगा जहां हमें कुछ ऐसे घ्रह दिखाई देंगे जो पूरी तरह बेजान है इनके पास ना ही कोई चांद है और ना ही कोई तारा जिसको वह और बिट कर सके इन घ्रहों को वग्यानिक रोग प्लैनेट कहते हैं और दो ज 121 तक कुल 170 के करीब ऐसे रोग प्लैनेट को खोजा जा चुका है जो इंडरस्टेलर स्पेस में अपने अंजान सफर में इधर उदर घूम रहे हैं सफर में आगे बढ़ते हैं और अगले पड़ाव में हमें दिखाई देगी हमारी मिलकी वे गैलेक्सी जो कुछ ऐसी मौझूद है विशाल ब्लैक होल जिसे सेजिटरियस एक विछे सेजिटरियस एक कहा जाता है सेजिटरियस ए ब्लैक होल की ऑफीशल पिकत्पी हाल ही में सबसे अगलेक्सी योईक्शी के देखते हैं मर्ण 121 है और हमारी गैलेक्सी से डाई करोड लाइट येर की दूरी पर मौझूद है और वैग्यानिकों का भी कहना है कि एंडरोमेडा बहुत ही तेजी से हमारी गैलेक्सी की और बढ़ रही है जो साड़े चार अरब सालों बाद हमारी गैलेक्सी से टकरा जाएगी अगर आप एंडरोमेडा से नजर हटाएंगे और चारो तरफ देखोगे तो हमें एंडरोमेडा जैसी करोडों गैलेक्सी दिखा और सबसे हरानी की बात तो ये है कि ऐसे ही लाखों लोकल ग्रूप मिला कर एक क्लस्टर को बनाते हैं और यहां हमें दिखाई दे रही एक एक लाइट डॉट अपने आप में ये गैलेक्सी है और हर गैलेक्सी में करोडो तारे और अर्बो ग्रह मौजूद हैं इसी तरह ये सारे लोकल ग्रूप मिलकर एक क्लस्टर को बनाते हैं और ठीक वैसे ही कई सारे क्लस्टर मिलकर एक बहुती बड़े सूपर क्लस्टर का निमान करते हैं और वेगैनिकव का भी मानना है कि एक करोड से भी जादा बड़े सूपर क्लस्टर मिलकर पूरे ब्रहमान को बनाते हैं और यही तक हमारी साइंस की सभी सीमा खतम हो जाती है इससे आगे हम अभी तक नहीं देख पाएं कि आगे क्या है इसी लिए हम इसे Observable Universe कहते हैं जो 92 बिलियन लाइट एर तक फैला हुआ है और हर सेकिंड ब्रहमान बढ़ता जा रहा है अगर आप प्रित्वी से होते हुए ब्रहमान को एक नजर में देखना चाते हैं तो ये इमेज आप को और से देखिए इसमें ब्रहमान भी एक बहुती बड़े विशाल बॉल जैसा दिखाई देता है जो वग्यानिकों ने अभी तक मिले सभी डेटा को मिला कर बनाया है तो अब आप अंदासा लगा सकते हैं कि हमारा ब्रहमान कितना बड़ा है और पृत्वी में मौझूत इस छोटी सी दुनिया से हमने पूरे ब्रहमान को इतना एक्स्प्लोर कर लिया है तो दोस्तों ब्रहमान के सफर में आज के लिए इतना ही ओंडर विया है